So hello students class twelve का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट CASE STUDY का क्वेश्चन है, ठीक है। इस बार uh, मेरे इस किसी स्टूडेंट का प्री बोर्ड के एग्जाम में आया था जिसने ये डाउट मेरे को भेजा और इसलिए मैं इसको वीडियो को बना रहा हूँ। और आप लोगों को इसका क्वेश्चन ऑलरेडी अगर पता है और सॉल्यूशन ढूंढ रहे हैं तो सीधा स्किप करके सॉल्यूशन में भी जा सकते हैं। तो पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। Architect design a building for a multinational company. The floor consist of a rectangular region with semicircular ends having a perimeter of 200 meter as shown in the figure. तो एक आर्किटेक्ट ने एक बिल्डिंग डिज़ाइन के जिस, जिसका फ्लोर का डिज़ाइन इस तरीके का है, रेक्टेंगुलर है और भी दो semicircular एंड है। ये दिया हुआ है एक्स लेंथ और ये रेक्टेंगुलर रीजन का ब्रेथ दिया है वाई। तो ये semicircular जो एंड है इसका जो रेडियस है ये है वाई बाई टू, ठीक है। और इसका perimeter है आ, दिया हुआ है 200, इसका perimeter दिया है 200। नाउ क्वेश्चन क्या क्या है, if x and y represents the length and breadth of the rectangular region, यहाँ पे x और y जो है लेंथ और ब्रेथ रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो then find the relation between the variables. तो यहाँ पर ऑप्शंस को, ऑप्शंस uh, भी दे सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, अगर देंगे तो अच्छा है, नहीं देंगे तो भी आपको सॉल्व, मतलब ऑप्शन दे या ना दे कोई मैटर नहीं करता, सॉल्व करना ही पड़ेगा। So what is the area of the rectangular region A expressed as a function of x, मतलब ये जो रेक्टेंगुलर रीजन दिख रहा है इसका एरिया बताना है आपको इन टर्म्स ऑफ एक्स में। What is the maximum value of area A, area निकाल लेने के बाद इसका मैक्सिमम मतलब उसको मैक्सिमाइज करना है। The CEO of the multinational company is interested in maximizing the area of the whole floor including the semicircular end. For this to happen what should be the value of X, ठीक है। तो जो सीईओ ऑफ द कंपनी है इस पूरे एरिया को मैक्सिमाइज करना चाहते हैं, अगर उनको मैक्सिमाइज करना है पूरा एरिया को तो एक्स का वैल्यू क्या होना चाहिए, ये पूछा है लास्ट क्वेश्चन में। तो एक एक करके सॉल्यूशन इसको बता दें चलिए। तो ये है फर्स्ट क्वेश्चन, इसका सॉल्यूशन मैंने करके रखा हुआ है, अभी समझाऊंगा। मतलब if x and y represent the length and breadth, तो एक्स एंड वाई जो फिगर है वो that represents length and breadth, so find the relation between the variables. तो ये एक्स और वाई में क्या रिलेशन है ये आपको बताना है, ठीक है। तो फर्स्टली जो गिवन है वो क्या है, perimeter ऑफ द रीजन, वो 200 मीटर, ये क्वेश्चन में हमको गिवन है। Perimeter का मतलब क्या है, इसका लेंथ प्लस इसका लेंथ प्लस ये दो semicircular का एंड, ठीक है। तो ये तो x है, ये भी x है, तो इसलिए x प्लस x आ गया हमारा। और ये जो दो semicircular एंड है इसका लेंथ कितना होगा, देखिए पूरा सर्कल का जो लेंथ होता है, जो perimeter होता है पूरा सर्कल का, वो क्या होता है टू पाई आर. तो हमको सिर्फ आधा सर्कल का इतने का लेंथ बताना होगा, तो ऑब्वियसली ये क्या हो जाएगा two pi r divided by two, इसलिए two pi r divided by two, क्योंकि दोनों साइड में semicircle है और दो है इसलिए इसको इंटू टू कर दिया हमने, ये पूरा एक है, ठीक है। तो ये टू ये टू अंदर कैंसिल हो गया, तो ये हो गया x plus x two x और pi r into two two pi r, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन में दिया है कि ये जो रेडियस है ये है वाई बाई टू, ठीक है, ये क्वेश्चन में ही दिया हुआ है, ये क्वेश्चन में देखिएगा वाई बाई टू, और नहीं भी दिया है तो हमको पता तो लग ही रहा है ना कि ये डायमीटर है वाई, तो रेडियस इसका वाई बाई टू ही होगा। तो यहाँ पर हम जो आर है आर को पुट करेंगे, ये सॉल्व कर लेंगे पहले। देखिए two x two pi r is equal to two hundred, इसमें से टू कॉमन ले लीजिए तो x plus pi r is equal to two hundred. देखो यहाँ पर भी टू है, यहाँ पर भी टू है, तो ये कॉमन आ गया। और ये टू को जब हम इधर लेके आएंगे तो ये हो जाएगा x plus pi r is equal to two hundred by two. Now r is equal to y by two put कर लेते हैं, यहाँ पे जो आर है उसको वाई बाई टू पुट कर लेते हैं। क्यों वाई बाई टू पुट करना है? क्योंकि हमको रिलेशन बिटवीन द वेरिएबल्स बताना है। वहाँ पे वेरिएबल क्या है हमारा, एक्स और वाई, तो इसलिए आर को हटा रहे हैं हम इन टर्म्स ऑफ वाई, ठीक है, वाई बाई टू यहाँ से आ रहा है हमारा r is equal to y by two. तो x plus pi into y by two is equal to hundred, इसका एलसीएम कर देंगे, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन, वन और टू का एलसीएम हो जाएगा टू, तो ये हो जाएगा two x plus pi y is equal to hundred and two को इधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा हो जाएगा required relation two x plus pi y equals to two hundred. ये फर्स्ट नंबर का आंसर हो गया। अभी क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर बताता हूँ। तो ये question number two, the area of the rectangular region A expressed as a function of x. ये जो रेक्टेंगुलर रीजन है फ्लोर का, इसका एरिया बताना है हमको इन टर्म्स ऑफ एक्स। तो रेक्टेंगल का एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, तो एक्स इंटू वाई। और हमने अभी अभी वन में ये पता किया है two x plus pi y is equal to two hundred. यहाँ से हमको क्या पता चल जाएगा वाई का वैल्यू। तो वाई का वैल्यू हम यहाँ से निकाल लेते हैं। टू एक्स को इधर ले गए तो two hundred minus two x हो जाएगा, और पाई को इधर लेके आएंगे तो y equals to two hundred minus two x upon pi. अब ये जो वाई का वैल्यू निकला है इसको हमको क्या करना है, यहाँ पुट करना है। तो x इंटू ये y का वैल्यू पुट कर दिया। अब यहाँ से मैं कॉमन ले सकता हूँ टू, है ना, टू हंड्रेड है और टू है तो टू कॉमन ले लिया हूँ, और पाई भी ले सकता हूँ, और x को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया तो टू पाई बाहर हो गया। देखिए पहले टू कॉमन लेने से क्या होगा, x पहले से बाहर है, है ना, इंटू ऊपर से टू नीचे नीचे है पाई, तो ये हो जाएगा हंड्रेड माइनस टू एक्स। फिर अगले स्टेप में क्या किया है, x को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया तो टू अपॉन पाई, और x मल्टीप्लाई करने से क्या हो जा रहा है, hundred x minus x square. तो दिस इज रिक्वायर्ड एरिया, जो एरिया पूछा है यह है उसका आंसर, ठीक है। तो थर्ड क्वेश्चन देखते हैं अभी। तो थर्ड क्वेश्चन में बोला है जो एरिया हमने निकाला है, what is the maximum value of the area, इसका मैक्सिमम वैल्यू क्या है। तो मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करते हैं, जो भी जो कोई फंक्शन है जिसको मैक्सिमाइज करने के लिए पहले तो हम उसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। डिफ्रेंशिएट करने के बाद जो वैल्यू आता है उसको हम इक्वल्स टू जीरो पुट करके एक्स का वैल्यू निकालते हैं, और एक्स का वैल्यू जो निकलता है उसको फिर ओरिजिनल फंक्शन में पुट करके वैल्यू पता करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया area two upon pi hundred x minus x square, अभी भी निकाला था। इसको हम, इसमें वेरिएबल क्या है, एक्स है, तो दोनों साइड डिफ्रेंशिएट कर देंगे विद रेस्पेक्ट टू एक्स। तो d A upon d x is equal to two pi, इसको डायरेक्ट डिफ्रेंशिएट कर दिया गया। देखो ये तो कांस्टेंट है तो इसलिए टू पाई, और हंड्रेड एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। So d by d x of hundred x, तो इसमें से हंड्रेड सामने आ जाएगा, then d by d x of x, d by d x of x का वैल्यू क्या होता है वन, तो hundred into one hundred, and d by d x of x square, D by d x of x square इसमें x to the power n का जो फॉर्मूला है वो लग जाएगा। एन सामने आ जाता है x to the power n minus one तो इस तरह से टू सामने आ जाएगा टू माइनस वन है ना? टू सामने आ जाएगा। देखो टू एक्स और टू माइनस वन तो टू एक्स हो जाएगा और टू माइनस वन क्या हो जाएगा? वन इसलिए यहाँ पे हो गया टू एक्स तो डिफ्रेंशिएट कर दिया, अब इसको इक्वल टू ज़ीरो पुट कर देंगे। तो two upon pi into hundred minus two x equal to zero इसको इधर लेके आएँगे तो ये ज़ीरो के साथ ज़ीरो हो जाएगा। माइनस टू एक्स इधर आ जाएगा अगले स्टेप में तो hundred is equal to two x हो गया, फिर टू को इधर लेके जाइए तो x is equal to fifty हो जाएगा। तो ये हमको एक्स का वैल्यू पता चल गया, जो अब हमको ओरिजिनल जो एरिया था, एरिया वाला फ़ंक्शन इसमें पुट कर देना है। तो x is equal to fifteen area what we get देखो यहाँ पे क्या था, हंड्रेड एक्स था तो हंड्रेड इंटू एक्स आना चाहिए और माइनस एक्स स्क्वायर मतलब फिफ्टी स्क्वायर आना चाहिए। तो hundred into fifty minus fifty square, hundred into fifty five thousand, fifty square two thousand five hundred, ठीक है। तो माइनस कर दो, टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड हो गया, two into two thousand five hundred, five thousand by pi metre square, ये हो गया मैक्सिमम एरिया, ठीक है। Now next question, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे बोला है the CEO of the multinational company is interested in maximising the area of the whole floor. यहाँ पे ध्यान देना है, पूरी फ्लोर का बात किया गया है, ठीक है। इससे पहले जो हमने एरिया निकाला था वो सिर्फ रेक्टेंगुलर रीजन था, अब होल फ्लोर में क्या आ जाएगा, ये जो सेमी सर्कुलर रीजन है इसको भी ऐड कर देंगे हम। देखो लिखा भी है including the semi circular ends. For this to happen what should be the value of x. अगर ऐसा करना है तो एक्स का वैल्यू क्या होना चाहिए, मतलब सीईओ को जो फ्लोर का एरिया मैक्सिमम से मैक्सिमम चाहिए तो उसके लिए एक्स को कितना होना पड़ेगा। तो इसमें टोटल एरिया निकालने के लिए ये जो ए है, ए रीजन, इसका area plus area of the two semi circular ends लेना है। लिखा है हमने area plus two into area of semi circular ends. Two क्यों लिखा है, क्योंकि दो सेमी सर्कुलर एंड्स है और दोनों का सेम ही एरिया होगा, इसलिए two into area of semi circular ends कर दिया। अगर अलग अलग एरिया होता तो अलग अलग ऐड करते हैं। तो इसका एरिया हमने ऑलरेडी पहले वाले क्वेश्चन में निकाला हुआ है एरिया, मतलब क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे निकाला हुआ है ना एरिया, ये यही वाला एरिया इसमें हम यूज कर रहे हैं, ठीक है। प्लस ये two into area of semi circular end. देखिए एक सर्कल का एरिया क्या होता है, सर्कल का एरिया होता है pi r square by two, sorry pi r square. तो सर्कल का आधा का एरिया निकालने के लिए pi r square by two करना होगा, तो pi r square by two और ये टू है तो ये टू टू कैंसिल, ठीक है। तो two upon pi hundred x minus x square, अब ये हो गया पाई और आर का वैल्यू हमने पहले ही निकाला हुआ है वाई बाई टू, या फिर यहाँ से भी पता लग रहा है, तो वाई बाई टू आर के जगह पे पुट कर दिया। तो अब ये हो जाएगा two upon pi hundred x minus x square, ये जो का त्यों पाई वाई का स्क्वायर हो जाएगा वाई स्क्वायर, टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर, ठीक है। अब जो y का वैल्यू हमने निकाला था क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करते समय, देखिए क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करते समय हमने यहाँ पे एक y का वैल्यू निकाला था, तो इस y का वैल्यू को हम यहाँ पे यूज करेंगे। ये जो y आया ना, यहाँ पर हम इस y का वैल्यू को पुट करेंगे। तो देखो two upon pi hundred x minus x square पाई, ये रहा पाई, ये जो नीचे का फोर है इसके नीचे आ गया और वाई का स्क्वायर है ना, तो इसीलिए two hundred minus two x upon pi का स्क्वायर जो भी था वाई का वैल्यू वही पुट कर दिया है। तो ये जैसा है वैसे ही लिखा पाई अपॉन फोर। अब देखो ये पाई का स्क्वायर क्या हो जाएगा, पाई स्क्वायर होगा, तो वन बाई पाई स्क्वायर बाहर लिख दिया है। अब ये दोनों में से टू कॉमन आ रहा है, ठीक है, तो टू जब इसमें से कॉमन आएगा तो सिर्फ टू नहीं आएगा कि उसके साथ एक स्क्वायर भी आएगा, तो इसलिए टू स्क्वायर हमने कॉमन ले लिया, तो यहाँ पर रह जाएगा हंड्रेड माइनस एक्स, ठीक है। इस चीज़ को यहाँ पे एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ, तो यहाँ पर बताता हूँ क्या था, two hundred minus two x इसका स्क्वायर है ना, तो इसमें से मैं टू कॉमन ले सकता हूँ, तो हंड्रेड माइनस एक्स स्क्वायर, ये जो स्क्वायर रहेगा ये पूरे के ऊपर है, ठीक है, तो इसीलिए ये स्क्वायर टू के साथ भी चला जाएगा और इसके साथ भी चला जाएगा, वही चीज़ यहाँ पे किया हुआ है, टू स्क्वायर और हंड्रेड माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब देखो टू स्क्वायर और फोर ये हो जाएगा कट, और ये पाई और एक स्क्वायर कट हो जाएगा, ठीक है। तो ये जैसा वैसे ही लिखा, यहाँ पे रह गया one upon pi hundred minus x का होल स्क्वायर। जैसे इसको ऐसे उतार देते हैं, इसमें हमने a minus b whole square लगा दिया, तो a square a minus b whole square क्या होता है, a minus b whole square होता है a square plus b square minus two a b, तो a square plus b square minus two into a into b, तो two into a two hundred into b two hundred x, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो two into hundred two hundred x by pi, two into x square two x square by pi, यहाँ पे माइनस है, माइनस आ गया, hundred square by pi, x square by pi, इससे मल्टीप्लाई हो रहा है, plus into minus minus two hundred x by pi. तो अब देखो ये plus two hundred x minus two hundred x cancel हो जाएगा। अच्छा, अब minus two x square by pi plus x square by pi, तो यानी कि ये minus x square by pi यहाँ रह जाएगा, minus x square by pi plus hundred square by pi, ठीक है। तो अगली पेज में तो ये हमारे पास बचा है, ठीक है। तो ये आ गया पूरा रीजन का एरिया इंक्लूडिंग द जो semicircular एंड था। तो इसको हम लोग एक वेरिएबल ले लेते हैं z, y हम नहीं ले सकते, जनरली y लेते हैं, लेकिन y इसमें ऑलरेडी एक दूसरा वेरिएबल है, तो इसलिए हमने z is equal to ये ले लिया। अब दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू x, तो d z upon d x is equal to d by d x of ये पूरा, ठीक है। तो इसका जब डिफ्रेंशिएट करेंगे क्या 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 होगा, d by d x of minus x square by pi, ये हो जाएगा, देखो d by d x of minus x square by pi, तो वन बाई पाई इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, d by d x of one by minus को सामने ले, minus one by pi into x square, है ना, Minus x square by pi को ऐसे लिखा जा सकता है तो ये हमारा कांस्टेंट बन रहा है, इसको हम सामने लिखेंगे minus one upon pi d by d x of x square. तो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, टू एक्स है, ठीक है, और इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो माइनस टू एक्स, ये देखो minus two x upon pi d z upon d x, ठीक है। तो now D Z और बाई डी एक्स को हमको मैक्सिमाइज करना है, क्योंकि सी ओ को जो है मैक्सिमम एरिया चाहिए, तो d z by d x को इक्वल्स टू जीरो पुट कर देते हैं। तो इक्वल्स टू जीरो पुट करने के बाद ये minus two x upon pi equals to zero, pi को उधर ले जाओगे तो क्या आएगा, पाई को उधर ले जाएंगे तो minus two x equals to zero आएगा, एंड फिर ये माइनस टू भी इधर आएगा तो एक्स इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे सिर्फ एक्स का ही वैल्यू पूछा है, लास्ट में हम स्टेटमेंट में आंसर लिख देंगे। यहाँ पे कितना मैक्सिमम एरिया होगा ये नहीं पूछा है, खाली यही पूछा है what should be the value of x, ठीक है। तो value of x should be zero, अगर हमको एरिया मैक्सिमाइज करना है तो वैल्यू ऑफ एक्स क्या होना चाहिए, इसका जीरो होना चाहिए, ठीक है।